लेकिन लड़कियां लड़कों के लिए कभी तैयार नहीं होती, क्योंकि लड़की सुबह सुबह सोती उठी, बिना हाथ मुंह धोए, आंख में ढीड़ लिए, बिना कुल्ला करे, बासी मुंह से भी आके तुम्हें I love you बोल देगी। लड़के तो फिर भी मान जाएंगे कि हाँ ठीक है यार, बोल तो रही है, कम से कम मुंह पे तो नहीं थूक रही। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? बढ़िया। Hi, my name is Nikhil Tyagi and I am a doctor by profession. और यार मेरी ना बचपन से एक प्रॉब्लम है, मैं सोसाइटी में बहुत ज़्यादा घुल मिल नहीं पाता। मुझसे जो भी टकराता है वो मुझे अजीब ही लगता है। अभी मैं कुछ दिन पहले एक शादी में गया, वहाँ एक अंकल ने हमें welcome किया मेन गेट पे, कह रहे बेटा खाना खा के जाना। अंकल कितने क्यूट हैं यार। अंकल को कोई बताओ बेटा खाना खाने ही आया है। बेटे को तो ये भी नहीं पता ये अंकल पापा की तरफ से कि मम्मी की तरफ से, ये अंकल चाचा लगते हैं या मामा लगते हैं, ये अंकल वो अंकल हैं भी कि नहीं जिनकी बेटी की शादी में लिफाफा देने को बोला था पापा ने, who knows. क्योंकि लाइन से चार मंडप सजे हुए थे और बेटा सबसे बढ़िया वाले में घुसा है। क्योंकि according to the laws of quantum physics, मंडप की सजावट is directly proportional to दावत की क्वालिटी। और रिश्तेदार वैसे भी किसी के काम नहीं आते, तो पनीर से कॉम्प्रोमाइज मत करो ना। तो मेरी तो लाइफ में प्रायोरिटी सेट है, पनीर, पेरेंट्स, गर्लफ्रेंड, करियर, पड़ोसी के फजीते में मजे लेना। वो पड़ोस वाली अम्मा ऐसे छाती पीट पीट के कोसती ना अपनी बहू को, मुझे बड़ा मजा आता है। तो मैं शादी में मस्त मजे ले रहा ऐसे, करी छोड़ के पनीर पनीर निकाल के खा रहा, कोल्ड ड्रिंक में आइसक्रीम डाल के पीने ही वाला था कि तभी अचानक से just out of thin air एक प्राणी प्रकट हुआ। भूत था कि पिशाच पता नहीं, ऐसे भागता हुआ मेरी तरफ आया, मेरे हाथ में कागज पकड़ाया उसने, पथरी की रिपोर्ट है। कुछ रिश्तेदारों को लगता है इलाज होना मेरे डॉक्टर बनने के बाद शुरू हुआ है दुनिया में। मेरे एमबीबीएस करने से पहले डॉक्टर डांडिया खेल लेते हैं, यहाँ कोई इलाज ही नहीं चल रहा था। फिर देखियो 400 का अल्ट्रासाउंड लिखा, इतनी सी पथरी निकली है। मैंने कहा एमआरआई कराओ आप। फिर किडनी का नहीं, बुद्धि का, वो भी इतनी सी निकलेगी।
400 के अल्ट्रासाउंड में कम से कम 4 भैंस निकलनी चाहिए थी इनके पेट में, जिसमें से एक टांग उठा के दूध भी दे रही होती, तो होते इनके पैसे वसूल। और ये चिचा फिर भी ठीक है। एक अम्मा मिली, कह रही अरे लाला तू डॉक्टर हो गया, कहिए एक हमारी भी समस्या सुन ले। मैंने कहा हाँ अम्मा बताओ। कह रही मुझे ना ऐसा लगा जैसे मेरी छाती पे कोई चढ़ा बैठा है, मेरे पेट में गोला सा बना है, सीधे दिमाग में को टक्कर मारे, खोपड़ी फट जा, कानों में से आवाज आवे जू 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 जू। क्या है ये? और दुनिया में अगर ऐसा कुछ एग्जिस्ट करता है तो मुझे पढ़ाया क्यों नहीं गया है? 4.5 साल की MBBS, 1 साल की इंटर्नशिप, ये कहाँ था सिलेबस में? तो मैं चुप हो गया, अब इसका क्या इलाज बताऊं। बेचारी मेरी मम्मा साइड में खड़ी मुझे ऐसे देख रही, मुन्ना तू डॉक्टर है ना? अरे मैं हूं, मैं पागलों का डॉक्टर नहीं हूं पर मैं। और शादियों का तो इतना होलसम सा माहौल रहता है ना, डीजे बज रहा है, मंडप सज रहा है, मिक्की माउस वाले झूले पे बच्चों ने एक दूसरे को कुचल दिया है, वीडियो वाले की डोरी में लचके एक आधी अम्मा औंधे मुंह नीचे गिरी पड़ी है। दाम्पत्य जीवन सही से चलाने की एडवाइस देती है ये, इनसे खुद से सीधा नहीं चला जा रहा। मुझसे कह रही ओले कितना बड़ा हो गया, तेरे लिए बहू तो मैं ही ढूंढूंगी। मैं खड़ी तो हो जाओ आप पहले यार, नीचे पड़ी हुई ढूंढ दोगी क्या? लेकिन देखो शादियों में बहू ढूंढना आसान तो है, क्योंकि इतनी सारी लड़कियां इतना ज्यादा सज धज के घूम रही हैं। लेकिन लड़कियां लड़कों के लिए कभी तैयार नहीं होती, क्योंकि लड़की सुबह सुबह सोती उठी, बिना हाथ मुंह धोए, आंख में ढीड़ लिए, बिना कुल्ला करे, बासी मुंह से भी आके तुम्हें I love you बोल देगी। लड़के तो फिर भी मान जाएंगे कि हाँ ठीक है यार, बोल तो रही है, कम से कम मुंह पे तो नहीं थूक रही। लड़कियां तैयार होती दूसरी लड़कियों के लिए, वो है असली टारगेट ऑडियंस, क्योंकि लड़कियां करती हैं नोटिस और फिर झुंड बना के करती हैं चुगली। तुमने नेहा के इयररिंग्स देखे? वो तो उसके पर्स से मैच ही नहीं कर रहे थे। <laughs> शालू के उल्टे हाथ की छोटी उंगली पर तो नेल पेंट नहीं था। <laughs> देख रहे हो कितना मजा आ रहा है लड़कियों की इन बातों पे। बत्ती सी ऐसे निखर के आई है बाहर। औरत ही औरत की दुश्मन है भाई साहब, मैं सही बता रहा हूँ। एक दिन मेरी गर्लफ्रेंड मुझे Dominos लेके गई। Dominos वाले ने पूछा मैम कितना बड़ा पिज़्ज़ा चाहिए? उससे कह रही इतना बड़ा। अरे मैंने कहा स्मॉल मीडियम लार्ज मांग रहा वो। Dominos वाला और अगला कह रहा सर सॉस लेंगे? मैं नहीं, सॉस क्यों लेंगे, सूखी मैदा सटकना तो हॉबी है मेरी, गला थोड़ी अंधा कुआं है ये, लाओ।
फिर उसने सॉस के पैसे लगा के, वहाँ सांस लेने के, सबके एक्स्ट्रा पैसे लगा के 600 का बिल बना दिया। मैंने 300 रख दिए, सिंपल मैथ्स। तो नेहा साइड में खड़ी हुई ना, कतई लाड़ में आ गई, एकदम लाड़ में, कह रही अरे तुम्हारी ट्रीट है ना आज तो। काय बात की? हाँ तुमने बर्थडे की भी नहीं दी थी। मैं बर्थडे मेरा 6 महीने पहले था, तुम 1 महीने पहले मिली हो, ये कौन सी ट्रीट है? अब यार देखो, छोटी सी रोटी पे शिमला मिर्च और प्याज पड़ी हो, मुझसे तो 500-600 रुपये नहीं दिए जाते उसके लिए। अमीरों के चोंच ले पिज़्ज़ा वीज़ा। पर फिर भी ज़्यादा ही लाड़ में आ रही थी तो मैंने पूरे 600 रख दिए। ऑर्डर करके जैसे ही हम टेबल पे जाके बैठे, कह रही निखिल तुम्हें ना बिल्कुल मैनर्स नहीं है, बिल्कुल मैनर्स नहीं है। मैं यार मेरे पापा भी यही बात बोलते रहते हैं। तुम्हारे कान कब भरे उन्होंने? तुम्हें बिल्कुल मैनर्स नहीं, बिल्कुल। अरे मैंने कहा मॉरल साइंस रुक जा, बताओगी भी हुआ क्या? कह रही तुमने ऑर्डर कंफर्म होने के बाद ना उन भैया को thank you भी नहीं बोला। एक तो ये सेल्फ सर्विस वाले रेस्टोरेंट में घुसते के साथ मेरी आत्मा किलस जाती है। ना कोई गेट पे welcome कर रहा है, ना कोई टेबल पे आके पानी पूछ रहा है, लाइन में और खड़ा कर देते कमीने। सर लाइन में आके ऑर्डर करिए, भंडारा खाने आया हूं मैं यहाँ। Thank you नहीं बोले भैया को, ये बोलेगा मुझे thank you. इतने में हमारा पिज्जा आया, हमने खाना शुरू करा और भैया फिर कुछ ऐसा हुआ कि धरती फट गई, आसमान चिर गया, जलजले आ गए, मेरी रूह कांप उठी देख के। इसने पिज्जा के साइड्स छोड़ दिए। अरे मैंने कहा ऐसे 100 रुपए का पिज्जा तो बर्बाद ही कर दिया तुमने ये। तो मैं सॉस लगा के खा गया उसे भी। तो साइड में बैठी ना मुझे ऐसे देख रही, ओफो निखिल तुम्हें तो टेबल मैनर्स भी नहीं है यार, ऐसे कौन करता है, it's so embarrassing, it's so embarrassing. पैसे भी मुझसे ही दिलवा ले, कंजर भी मुझे ही बता ले, मैं मजे ले रही है जिंदगी के। इतने में मुझे डांटते डांटते ना नेहा को अचानक से फंदा लग गया और उल्टी हो गई। देखो साहब हराम का खाओगे कहां से पचेगा। लेकिन इससे पहले मुझे कुछ समझ में आता, वो ना बेहोश होकर नीचे गिर पड़ी। आसपास के सब लोग इकट्ठे हो गए। Dominos वाला तो काउंटर लांग के भागा भाग आया, इसका सर अपनी गोदी में रख के कह रहा सर मैम को होश में लाने के लिए ना मौजा सूंघाना पड़ेगा। इनने अपना मौजा निकाला, चार लौंडी और बेहोश हो गई। मैंने कहा अरे ओ भाई ओ, होश में लेके आनी है, आत्मा का परमात्मा से मिलन नहीं करवाना मुझे इसका। और इतना कमीना लौंडा दुनिया भर के ड्रामे करके दिखा रहा, कह रहा मुझसे तो सर मैडम की ये हालत देखी नहीं जा रही, बिल्कुल नहीं देखी जा रही। अरे तो मत देखना, और ये मोजा हटा इसकी नाक पे से।
भैया आसपास वालों ने खूब ऐसे छींटे वींटे मारे, नेहा ने कोई रिस्पॉन्स ही नहीं करा। इतने में साइड में खड़ी हुई एक लड़की बोली, एनीबडी डॉक्टर here, doctor? वहां अरे अच्छा मैं ही हूं। फिर मैंने अपनी जादुई शक्तियों का इस्तेमाल करके उसे होश में लेके आया। एग्जैक्टली क्या करा ये मत पूछना, it's a trade secret. ऐसे बता दूंगा सरेआम तो फिर 400 का अल्ट्रासाउंड कौन कराएगा फालतू में। होश में आते कह रही, निखिल मुझे ना वो खिला दो। मैंने क्या दवाई? नहीं गोलगप्पे। आए? मैंने मौजा ज्यादा देर तो नहीं सूंघ लिया तुमने, ऊपर के सारे सर्किट फूक गए लगता है। उस दिन मुझे एहसास हुआ कि सड़क किनारे ठेले पे 20 रुपए के खट्टे पानी वाले गोलगप्पे खा के जो आत्मा की तृप्ति मिलती है ना लड़कियों को, वो महंगे से महंगे पिज्जा में नहीं मिल सकती भाई साहब। ऐसे चटकारे ले लेके खा रही ना, मेरा भी जी सा चल गया। मैंने कहा बेबी अब कैसा महसूस कर रही हो? कह रही निखिल बाकी सब तो ठीक है, पर मुझे ना ऐसा लग रहा है जैसे मेरी छाती पे कोई चढ़ा बैठा है। अरे आगे तुम लोग तो तुम ही हो जो एंड तक मेरी वीडियो देख रहे हो। दिल से पूछिए भाई तुम्हें, वरना आजकल के जालिम ज़माने में हम जैसे हैंडसम आर्टिस्ट को सपोर्ट कर कौन रहा है, तुम ये बताओ। देखो पहले तुम मेरी वीडियो को लाइक करोगे, फिर चैनल को सब्सक्राइब करोगे, मेरी व्यूअरशिप बढ़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी वीडियो पहुंचेगी, मैं रातों रात फेमस हो जाऊंगा, दूर दूर से लोग मेरा शो देखने के लिए आएंगे, मुझ पर बहुत सारे पैसे होंगे।
आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए।
इतना तामझाम करना क्यों है? मैं डायरेक्ट कमेंट सेक्शन में अपनी UPI ID pin कर देता हूँ, तुम उसमें अपनी श्रद्धा अनुसार थोड़े थोड़े पैसे डाल दो।
हाँ जी।
हाँ जी, क्या हुआ, सही में डालने वाले थे? तुम तो बड़े देवता आदमी हो यार। खैर जोक्स अपार्ट, प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए इसे, हमें रातों रात फेमस बनाइए और थोड़ा सा हराम का पैसा दिलवाइए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए राम राम जी।